नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं ज्योतिष जरा हटके, मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend santosh santoshi. चर्चा आज के ज्योतिष जरा हटके कार्यक्रम में करेंगे सूर्य के राशि परिवर्तन का। सूर्य मिथुन से कर्क में प्रवेश 17 जुलाई को करेंगे। 17 जुलाई को सुबह पांच बजकर उन्नीस मिनट पर, ध्यान दीजिएगा, सुबह पांच बजकर उन्नीस मिनट पे सूर्य का प्रवेश कर्क राशि में हो जाएगा। कर्क राशि चंद्रमा की राशि है, रानी की राशि है, माता की राशि है, काल पुरुष के छाती की राशि है और सूर्य की शत्रु राशि है एक तरह से, क्योंकि सूर्य अग्नि है और ये जल में प्रवेश करेंगे। सूर्य की उपस्थिति यहां पर 17 अगस्त दोपहर एक बजकर चौवालीस मिनट तक रहेगी। अब सूर्य का यह प्रभाव मेष से लेकर मीन तक क्या रहेगा, आइए इस पर चर्चा करते हैं। इस पर विस्तार से चर्चा करें, लेकिन आपको बता दें कि आप पूरे सावन मतलब 1 अगस्त तक हमारे ज्योतिष दिशा कर्मकांड कार्यालय से रुद्राभिषेक का लाभ ले सकते हैं। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरह से यह रुद्राभिषेक हमारे कार्यालय में अनवरत चल रहा है, हर रोज हो रहा है। लगभग 70 लोगों ने अब तक भाग लिया है। आप भी इसका लाभ ले सकते हैं, अपने बच्चों के लिए संकल्प करवा सकते हैं और अनोखा फायदा आपको होगा। बहुत बार अच्छे कर्मकांडी ब्राह्मण नहीं मिल पाते हैं, तो ऐसी स्थिति में कम से कम अच्छे कर्मकांडी की गारंटी यहाँ पर है। आइए अब बात कर लेते हैं सबसे पहले सूर्य के इस परिवर्तन का मेष राशि वालों पर क्या असर पड़ेगा। तो सूर्य का यह परिवर्तन मेष वालों के लिए, चूंकि सूर्य अपनी राशि सिंह से द्वादश कर्क में प्रवेश कर रहे हैं 17 जुलाई से 17 अगस्त, तो आपके लिए राजभय, नौकरी में उठापटक, लव लाइफ में अनबन, ब्रेकअप की संभावना, मानसिक उद्वेग, थोड़ा बहुत अपयश, स्त्री के कारण कुछ नुकसान संभव है। बात वृषभ राशि की। वृषभ राशि वालों के लिए सूर्य चतुर्थेश होकर के तृतीय भाव में आ रहे हैं, लिहाजा भाई बहनों के बीच विवाद, पराक्रम की कमी, मानसिक चिंता, स्वास्थ्य हानि, पेट की दिक्कतें और धार्मिक यात्राएं कराएंगे। मिथुन राशि। मिथुन राशि के लिए सूर्य तृतीय के स्वामी होते हैं और आ रहे हैं द्वितीय भाव में। यहां आकर के अनावश्यक अपव्यय, स्वास्थ्य हानि, पति पत्नी के बीच अनबन, कुटुंब में सेपरेशन, भाई बहनों के बीच विवाद, धन लोलुपता, अनावश्यक भय, आंखों की दिक्कत, नेत्र दोष और वाणी दोष भी पैदा करेंगे। कर्क राशि। द्वितीय के स्वामी होकर के आपकी राशि पर सूर्य का संचरण होगा। धन की वृद्धि करेंगे, पैसा आएगा। परिवार में किसी नए मेहमान का आगमन, पति पत्नी के बीच विवाद, सातवीं दृष्टि, शत्रु दृष्टि करेंगे मकर राशि पर, तो ये विवाद पैदा कर देते हैं। साझेदारी में विच्छेद, पार्टनरशिप में दिक्कतें, यात्रा में चोट चपेट की संभावना। सिंह राशि, अपनी ही राशि के स्वामी होकर के अपने से द्वादश आके बैठे हैं। शारीरिक क्षय, मानसिक शांति भंग होगा। बाहर के दोस्त मदद करेंगे, धन की स्थिति अच्छी रहेगी, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए सूर्य द्वादश के स्वामी होकर के एकादश में आएंगे। खर्च बेतहाशा बढ़ेगा, धन को लेकर के चिंताएं बढ़ेंगी, इधर उधर की बातों से उलझने बढ़ेंगी, अचानक से मानसिक तनाव बढ़ सकता है, लाभ मार्ग प्रभावित होगा। तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए एकादशेश होते हैं, लाभ स्थान के स्वामी होकर दसम में आएंगे। आय के साधन बढ़ेंगे, कई और क्षेत्रों से पैसा आने लग जाएगा। मित्र साथ देंगे, धन की स्थिति सुदृढ़ होगी, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। वैचारिक विषमता कुछ कार्य क्षेत्र में कुलीग्स के साथ आ सकता है। वृश्चिक राशि, दसम के स्वामी है, और एकादश, माफ कीजिएगा, नाइन्थ हाउस में आएंगे। दसम के स्वामी होकर नाइन्थ हाउस में आएंगे। केंद्र और त्रिकोण का साथ मिलेगा, अद्भुत लाभ होगा। कार्यक्षेत्र में बेतहाशा वृद्धि, रुके प्रोजेक्ट गतिमान होंगे, यात्रा से विशेष लाभ होगा, धन में वृद्धि होगी, प्रसिद्धि बढ़ेगी, मानसिक तनाव कम होगा, धार्मिकता में वृद्धि आएगी और धार्मिक यात्राएं भी होंगी, हो सकती हैं, नहीं होंगी। धनु राशि, नवमेश होकर के अष्टम में आ रहे हैं, अतीन्द्रिय ज्ञान बढ़ेगा, वैराग्य की भावनाएं आएंगी, परिवार से विमुखता होगी, यात्रा से लाभ होगा। यात्रा के दौरान लेकिन कुछ चोट चपेट की संभावना है, जो लाभ होगा वो आर्थिक क्षेत्र में होगा। स्वास्थ्य हानि, यूरिन संबंधी कुछ दिक्कत, डाइजेशन में दिक्कत, कुटुंब भाव पर इनकी दृष्टि पड़ करके कुछ विशेष लाभ वहां पर दे देंगे। वाणी भाव में आपकी विशेष लाभ होगा, इंट्यूशन पावर बढ़ेगा। नाइन्थ का स्वामी अष्टम में आकर द्वितीय को देख रहा है तो इंट्यूशन पावर बढ़ा देगा। मकर राशि, आठवें के स्वामी होकर के सातवें में आएंगे तो पति पत्नी के बीच कुछ तनाव, पार्टनरशिप में कुछ दिक्कतें, कुछ इधर उधर की बातों से उद्विग्नता, पर्सनालिटी में लेकिन आपके कुछ अनोखी चमक आएगी। यात्रा से लाभ होगा, प्रसिद्धि बढ़ेगी, मन उद्वेग में रहेगा, थोड़ा सा खिन्न रहेगा, स्विंग करेगा मूड 17 अगस्त तक। कुंभ राशि, आपके सप्तमेश होकर के छठे में आएंगे। पति पत्नी के बीच खटपट और दोनों का एक दूसरे के प्रति भटकाव होगा। अपने से द्वादश गया तो पति पत्नी एक दूसरे के प्रति का जो सुख है वो अन्यत्र तलाश करेंगे। दाम्पत्य जीवन में तुलनात्मकता की एंट्री हो जाएगी। आप कंपेयर करने लगेंगे कि अच्छा उनकी पत्नी तो ऐसे करती है, उनके पति तो ऐसे करते हैं, गड़बड़ है ये। मतलब कितना तुलना कैसे हो सकती है यार, तुलना कैसे कर सकते हो? सब बराबर थोड़ी ना, हर किसी के प्लैनेट अलग हैं, थॉट अलग है, थॉट प्रोसेस अलग है, तो तुलना कैसे कर सकते हो? उन्होंने ऐसे किया, उन्होंने ऐसे किया, उन्होंने ये दिया अपनी पत्नी को, उन्होंने ऐसे, अरे पागल हो क्या, हद है भक्त। तो ये बढ़ जाएगा कुंभ राशि वालों का। और पैसे वैसे तो खैर फंसेंगे ही, इधर उधर की बातों में आप परेशान भी रहेंगे। देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, उपाय हम बताएंगे अभी। मीन राशि, मीन राशि वालों के लिए षष्ठेश होकर के पंचम में आएंगे तो पंचम भाव में छठे का स्वामी होकर आना, आपकी लव लाइफ पर इनका बहुत प्रभाव पड़ेगा। लव लाइफ में कई तरह की दिक्कतें आएंगी और बातें इधर उधर की बहुत आपको परेशान करेंगी, बहुत ज़्यादा उलझने परेशान करेंगी। सोच समझ करके निर्णय लेना होगा। संतान के प्रति दिक्कतें आएंगी, संतान को लेकर के चिंता बढ़ सकती है।
उसके स्वास्थ्य की चिंता बढ़ सकती है, उसको चोट चपेट की संभावना बढ़ेगी और लेन देन में भी आपका मामला फंस जाएगा। आपका प्रेमी, आपकी प्रेमिका आपसे पैसा उधार ले सकते हैं, ये मामला खतरनाक रहेगा। क्या उपाय करें? एक तांबे का सिक्का अपने पास पूरे महीने रख लीजिए। सभी राशि वाले मेष से लेकर मीन तक संतुलन बना रहेगा। 17 अगस्त के बाद इस सिक्के को, तांबे के उस सिक्के को शिवालय पर ले जाकर शिवलिंग पर अर्पित करके प्रणाम करिए और भोलेनाथ की प्रार्थना करिए। सब कुछ बहुत अच्छा और शुभ होगा। बहुत शुक्रिया आपका। सूर्य का ये परिवर्तन आपके लिए कल्याण करे, हमारी ये ईश्वर से प्रार्थना रहेगी। धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।